Good morning all of you और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दिनभर की रोटी डेली डिवोशन में, परमेश्वर की प्रेजेंस में, प्रभु यीशु मसीह के नाम में। हम हैं फरवरी के मंथ में और हम सीख रहे हैं लगातार परमेश्वर के एट्रीब्यूट्स। तीन बातों को हम सीख चुके हैं कि हमारा परमेश्वर अनंत काल का परमेश्वर है, हमारा परमेश्वर कभी ना बदलने वाला परमेश्वर है और हमारा परमेश्वर जो है वो सर्व सामर्थी परमेश्वर है। आज चौथी बात को हम लोग सीखने के लिए जा रहे हैं और आज है 22 फरवरी और आज हम सीखेंगे कि हमारा जो परमेश्वर है, our God is omniscient God. Omniscient God means our God is all knowing God, यानी हमारा परमेश्वर सर्वज्ञानी परमेश्वर है। ना केवल वो सर्व सामर्थी है बल्कि वो सर्वज्ञानी है। ना केवल वो सर्व सामर्थी है बल्कि वो सर्वज्ञानी है, उसे हर प्रकार का ज्ञान है। हालेलुया। सारा ज्ञान परमेश्वर की ओर से आता है, सारी बुद्धि परमेश्वर की ओर से आती है। उसकी बुद्धि अगम है, वो ज्योतियों में वास करने वाला परमेश्वर है। हालेलुया। हमारी बुद्धि सोच भी नहीं सकती कि वो कितना बुद्धिमान है। हम अपनी बुद्धि से इस बात का अंदाजा भी नहीं लगा सकते कि वो कितना बुद्धिमान परमेश्वर है। उसकी बुद्धि अगम है, वो कितना, अ, महान परमेश्वर है, वो सर्वज्ञानी परमेश्वर है। सर्वज्ञानी। आज लोगों को बहुत प्रकार का ज्ञान होता है, किसी को इस चीज का ज्ञान है, किसी को कोई डॉक्टर की स्टडी करता है डॉक्टर का ज्ञान है, किसी को इंजीनियरिंग का ज्ञान है, है? किसी को किसी चीज का ज्ञान है, किसी कि, कि, किसी को किसी वस्तु के बारे में, गाड़ी के बारे में ज्ञान है, किसी को घर के बारे में ज्ञान है, लेकिन परमेश्वर को सबके बारे में ज्ञान है। हालेलुया। वो सर्वज्ञानी है, उससे ज्यादा मल्टी टैलेंटेड कोई भी नहीं है। परमेश्वर is the most multi talented. Hallelujah. God is the most multi talented personality. और मैं आपको बताना चाहता हूं, हम पढ़ेंगे यशायाह नबी की पुस्तक, उसका 46 अध्याय निकालेंगे। यशायाह नबी की पुस्तक उसका 46 अध्याय 46 और उसका 9 और उसका 10 पद, वर्स 9 एंड 10, जहां लिखा है, प्राचीन काल की बातें स्मरण करो जो आरंभ ही से हैं, क्योंकि परमेश्वर मैं ही हूं, दूसरा कोई नहीं। मैं ही परमेश्वर हूं और मेरे तुल्य कोई भी नहीं। मैं तो अंत की बात आदि से और प्राचीन काल से उस बात को बताता आया हूं जो अब तक नहीं हुई। मैं कहता हूं मेरी युक्ति स्थिर रहेगी और मैं अपनी इच्छा को पूरी करूंगा। सब कुछ जानता है वो परमेश्वर। क्या हुआ क्या हो रहा है और क्या होने जा रहा है। पहले ही प्रभु ने प्रकाशित वाक्य में सब कुछ बता दिया। बताइए, इससे बड़ा भविष्यद्वक्ता कौन हो सकता है जो पूरी बातों को बता दे कि क्या होने जा रहा है। हालेलुया। परमेश्वर से बड़ा कोई नहीं, परमेश्वर से महान कोई नहीं। हालेलुया, हालेलुया। एक हाथी के सामने जैसे चींटी होती है ना, मैं तो कहूँगा कि हम उस चींटी के बराबर भी नहीं है अगर परमेश्वर हमारे सामने है तो। परमेश्वर इतना महान परमेश्वर है, इतना महान परमेश्वर है। ये उसकी दया है, ये उसका अनुग्रह है कि वो हमसे इतना प्यार करता है। उसने हमें इस, इस योग्य बनाया है। हम इस लायक नहीं है, लेकिन परमेश्वर ने हमें अपने अनुग्रह से लायक बनाया है, अपने प्यार से लायक बनाया है, अपनी संतान बनाया है। हमारे लिए बहुत बड़ा सौभाग्य और बहुत बड़ी आशीष की बात है कि प्रभु की दया हम पर हुई है, प्रभु का अनुग्रह हम पर हुआ है, प्रभु, प्रभु की कृपा हमारे ऊपर हुई है। हालेलुया। हम परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं। हमारा परमेश्वर सर्वज्ञानी परमेश्वर और सब जानता है। हमारे मनों को, हमारे विचारों को, हमारी भावनाओं को जानने वाला परमेश्वर, हमारी परिस्थितियों को जानने वाला परमेश्वर है। आज उसको पुकारें, हालेलुया। इससे कहें प्रभु तू सब जानता है। हालेलुया। वो सब ठीक करेगा। हालेलुया। जब हम सब कुछ उसके हाथों में सौंप देंगे, वो सब कुछ जानता है हमारा परमेश्वर। गॉड ब्लेस you. परमेश्वर इस डेली डिवोशन के द्वारा आपको आशीष दे। तो हमने, अ, परमेश्वर के बारे में चार बातें सीख ली हैं। वो अनंत काल का परमेश्वर है, वो कभी ना बदलने वाला परमेश्वर है, वो सर्व सामर्थी परमेश्वर है और वो सर्वज्ञानी परमेश्वर है। तो यूट्यूब पर इस वीडियो के नीचे कमेंट कर कर बताएँ कि आज हमने कौन सी परमेश्वर की खूबी सीखी है, कि हमारा परमेश्वर कौन है, आज क्या सीखा हमने। कमेंट कर कर इस वीडियो के नीचे जरूर आप उसको टाइप करें। परमेश्वर आपको बहुत ब्लेस करेंगे। आमीन, आमीन।